हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों, हरियाणा का सेकेंड राउंड का एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाला है 2021 के सेशन के लिए, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। उससे पहले देखते हैं कि राउंड वन में जो क्लोजिंग कट ऑफ रहा है अलग अलग कैटेगरीज़ के लिए, वो क्या रहा है। जैसे कि आपको पता है, जनरल कैटेगरी के लिए जो मार्क्स रहा है वो छः सौ सत्रह, छः सौ सत्रह राउंड वन के लिए जो क्लोजिंग कट ऑफ रहा है। अगर हम राउंड टू की बात करें तो ये क्लोजिंग कट ऑफ या एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है ये 604 प्लस आपको मान के चलना पड़ेगा कि इतने में आपको कॉलेज मिल जाएगा। 604 प्लस प्लस माइनस हमेशा दो से तीन मार्क्स आप सेकेंड राउंड में मान के चलिए। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात करें तो 610 पे क्लोजिंग मार्क्स रहा है, यानी राउंड वन के लिए जो क्लोजिंग कट ऑफ रहा है जिसमें कॉलेज अलॉट हुआ है। वहीं अगर हम लोग सेकेंड राउंड की बात करें तो 598 प्लस में आपको कॉलेज मिल सकता है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। वहीं अगर हम लोग बी सी बी कैटेगरी की बात करें, यानी जो ओ बी सी का कैटेगरी बी सी बी, वो 604 पे एडमिशन हुआ है राउंड वन में जो क्लोजिंग कट ऑफ रहा है। हमारा जो एक्सपेक्टेशन है वो है 597, यानी 597 में प्लस माइनस टू मार्क्स आप ऐड कर लीजिए कि आपका एडमिशन हो सकता है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ है ये राउंड टू के लिए। वहीं अगर हम लोग बी सी ए की बात करें तो 578 क्लोजिंग कट ऑफ था राउंड वन के लिए, और राउंड टू में जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो 572 प्लस आपका हो सकता है। और इस 572 प्लस माइनस टू अगर आपका है, यानी 574 भी हो सकता है या 570 भी हो सकता है। इतने मार्क्स अगर आपके हैं तो आपको कॉलेज हरियाणा में मिल सकता है। एससी कैटेगरी की बात करें तो 520 में क्लोजिंग कट ऑफ था और राउंड वन के लिए, और यहाँ हमारा जो एक्सपेक्टेशन है वो है 485 प्लस। कहीं कहीं आपको 480 भी देखने को मिलेगा, लेकिन हमारे हिसाब से 485 प्लस होना चाहिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ, दो चार मार्क्स आगे पीछे हो सकता है। तो ये सेकंड राउंड का हमारा एक्सपेक्टेशन। आपके कितने मार्क्स हैं या क्या रैंक है, आपको अगर कोई सवाल है, डाउट है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, कोशिश करेंगे कि आपको सटीक आंसर दिया जाए। यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, हो सके तो दूसरों तक ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।